हाय गाइस, ये देवांग माहेश्वरी this side. Recently में इन्फोसिस के एडीआर 9% तक डाउन थे। Infosys single day 7-8% तक का फॉल इंट्राडे हमें दिखा था। हुआ ये कि इन्फोसिस ने अपना जो रेवेन्यू गाइडेंस है वो रेवेन्यू गाइडेंस हाफ कर दिया था। इसका इम्पैक्ट सारी IT companies में हमें रिसेंटली देखने को मिला है। काफ़ी सारी न्यूज़ है कि जो IT sector है ओवरऑल वो एक स्लो डाउन की तरफ बढ़ता जा रहा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक large cap IT company, one of the top 4 IT companies of India, Wipro limited. Technical analysis करेंगे, फिर हम फंडामेंटल पॉइंट्स और टेक्निकल पॉइंट्स को मैचअप करने की कोशिश करते हैं और एक कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। Let's start. सो ये है WIPRO लिमिटेड का मंथली चार्ट अभी आपकी स्क्रीन पर। अगर आप इसे देखें तो कोरोना वायरस की एक बहुत अच्छी रैली आई थी उसके बाद, पैंडेमिक के बाद, जिसमें कि स्टॉक ने अराउंड 150-160% तक का रिटर्न सिंगल साइड दिया था। इसके बाद देखें तो स्टॉक एक करेक्शन फेज में चला गया, ऑलमोस्ट 50% तक का यहाँ ड्रॉडाउन देखने को मिला। अगर हम डेली चार्ट्स पे जाके बात करें तो स्टॉक बस एक साइडवेज कंसोलिडेशन मोड में वर्क कर रहा है, जो कि कर रहा है पिछले ऑलमोस्ट हाफ ईयर से। अक्टूबर 2022 से स्टॉक बस एक साइडवेज मोमेंटम में जाता हुआ दिखता है। यहाँ पे देखेंगे आप स्टॉक का ये एक अपर रेंज हो गया विच इज़ अराउंड 420 लेवल्स। एक बॉटम रेंज है स्टॉक का जो कि आपको यहाँ दिखेगा अराउंड 365 370 लेवल्स का। इस रेंज बाउंड मैनर में ही स्टॉक चल रहा है। लास्ट में अभी अगर आप रिसेंटली में देखें तो रिजल्ट के पहले दो दिन एक अच्छा पंप हमें यहाँ देखने को मिला था और वहाँ से फुल रोल बैक हो गया स्टॉक। अगर हम एक शॉर्टर टर्म व्यू पे टेक्निकल पॉइंट से बात करें तो यहाँ पे ऊपर की साइड से रिजेक्शन है और नीचे की साइड सपोर्ट है। स्टॉक प्राइस को वापस से अगर हम सपोर्ट की बात करें तो 378, 379 का एक अच्छा सपोर्ट जोन स्टॉक को मिल सकता है। चलिए आगे की टेक्निकल बात करने से पहले हम कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स पे डिस्कस करते हैं, देखते हैं हिस्टोरिकली किस तरीके से WIPRO ग्रो कर रहा है। Wipro limited current market price देखें तो 399 है। स्टॉक का पी मल्टीपल देखें, वैल्यूएशन मल्टीपल तो 18.8 पर है। चलो रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स पे बात करते हैं, क्या रहे रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स। तो स्टॉक ने यहाँ पर ये रहा कंसोलिडेटेड जून 2023, जून 2022, और आप देखेंगे एक माइनर ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली है, 6% की ग्रोथ जून क्वार्टर में। और अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो ऑलमोस्ट अराउंड 10% का हमें यहाँ प्रॉफिट ग्रोथ दिख जाएगा, जो हमें यहाँ पे हुआ है 2500 करोड़ से 2800 करोड़ तक का। हिस्टोरिकली थोड़ा देखिए कि कंपनी किस तरीके से वर्क करी है। यह है ईयरली रिजल्ट्स 2012 से अभी तक के। अगर हम देखें तो कंपनी एक कंसिस्टेंट ग्रोथ कंपनी ही रही है। यहाँ से देखिए आप, जो 37,000 का टर्नओवर था अराउंड 2012 में, कंपनी ने हर साल ऑलमोस्ट इंक्रीमेंट ही करा है। यहाँ 2020-21 में थोड़ा सा एक स्टेबल आया था, कुछ ग्रोथ नहीं थी, पर आप देखेंगे कभी भी कंपनी ने डिग्रो नहीं करा है। 37, 43, 46, 51, 55, यहाँ 79 और मार्च 2023 90,000। एक चीज़ तय है कि कंपनी जो है ये है एक लॉन्गर टर्म कंपाउंडिंग कंपनी, एक स्टेबल कंपनी है जहाँ पे आपको ओवर द पीरियड एक नॉमिनल ग्रोथ परसेंटेज दिखता जाएगा। जैसे अगर आप यहाँ सेल्स ग्रोथ देखें तो 10 इयर्स में 9% सी जी आर, 5 ईयर्स से 11%, ऑन एन एवरेज आप देखेंगे कंपनी 10% की ग्रोथ ओवर द पीरियड दे देती है। अगर आप तीन, 3 इयर्स, 4 इयर्स, 5 इयर्स कहीं से भी उठाएंगे वहाँ पे आपको 10% का ग्रोथ रेट सेल्स में मिल जाएगा। वैसा ही कुछ प्रॉफिट में सेवन टू सिक्स परसेंट का आपको ग्रोथ रेट दिख जाएगा। कोई से भी आप 3 साल उठाइए, 5 साल उठाइए, आपको ये ग्रोथ रेट्स वहाँ पे दिख जाएंगे। ऐसे जो कंपनीज होती है ये साइंस होता है एक मैच्योर कंपनीज का, जहाँ पे कंपनी एक डिटरमाइंड ग्रोथ रेट से बढ़ती जा रही है। बट यहाँ पे अगर आप देखें तो एक साल था जहाँ कंपनी ने बहुत अच्छे प्रॉफिट्स पोस्ट करे थे, वो है ये वाला साल 2021 से 22, ऑलमोस्ट 20% का पंप यहाँ पर हमको प्रॉफिट्स में देखने को मिला। अब ये वही साल है जहाँ पेंडेमिक के बाद काफ़ी सारा आईटी सेक्टर में री रेटिंग हुआ था। आईटी सेक्टर पे सब एकदम बुलिश हुए थे क्योंकि लॉकडाउन लग गया था, इसलिए जितनी भी बाहर की भी कंपनीज है सबको कुछ ना कुछ ऑटोमेशन रिक्वायर्ड था और वहाँ पे जो आईटी स्पेंडिंग पे बजट्स थे वो एकदम इंक्रीज हो गए और वहीं कंपनी ने भी अच्छा ग्रोथ करा। वैल्यूएशन मल्टीपल पे ध्यान दीजिए यहाँ पे ओवर द पीरियड हम पीई रेशो पे क्लिक करेंगे और आप लास्ट 10 इयर्स का वैल्यूएशन उठा लीजिए तो एक टॉप वैल्यूएशन जो कंपनी का आप यहाँ देखेंगे ये अराउंड 18-19 के वैल्यूएशन मल्टीपल पर है, पी मल्टीपल पर है। यहाँ पे फिर 18.6, यहाँ 19। ये आप देखेंगे यहाँ पे वो री रेटिंग हुई है पेंडेमिक के कारण, जहाँ पे एक सडन पंप सारी आईटी कंपनीज में मोर और लेस हमको देखने को मिला था। अच्छा प्रॉफिट पंप, अच्छा सेल्स पंप आया था और कंपनी का जो एक हिस्टोरिकली वैल्यूएशन चल रहा था 18 के मल्टीपल के आसपास, वो वहाँ से 28 तक का चला गया था। यहीं आके देखिए, यहाँ पे हम अगर नीचे जाते हैं, इसमें स्क्रॉल करिए और नोट सेक्शन में जाइए तो एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है जो रिसेंट कॉनकॉल में हुआ था। In others the demand environment is normalising after a sharp acceleration in tech spending during the pandemic, with client seeking faster ROI and cost optimization through automation and vendor consolidation. तो एक जो शार्प एक्सेलरेशन था पेंडेमिक का, वो ट्रिगर कंपनी को लगता है कि अब नॉर्मलाइज हो रहा है, एक कंसिस्टेंट बेसिस पे वैसी एक्सेलरेशन नहीं आ रहा है। तो सवाल ये आता है कि जो हिस्टोरिकली वैल्यूएशन कंपनी का चल रहा था अराउंड 18-19 के आसपास, आज आप देखेंगे तो कंपनी वही वैल्यूएशन के पास में है। यानी कि यहाँ पे जो डाउनसाइड रिस्क है इस कंपनी में, वो डाउनसाइड रिस्क काफ़ी कम हो जाता है, एक अच्छा मार्जिन ऑफ सेफ्टी होता है। हम कहीं ना कहीं हिस्टोरिकल वैल्यूएशन के पास में ही ट्रेड कर रहे हैं।
अपसाइड की बात करें तो वो टोटली डिपेंड करेगा कि ट्रिगर अगला क्या हो सकता है, क्या वापस से सडन एक्सेलरेशन आएगा, क्योंकि अगर सडन एक्सेलरेशन नहीं आता है जैसा हमने हिस्टोरिकली देखा कि यार eight ten percent company overall grow करती रहती है, उसके हिसाब से ये वैल्यूएशन मल्टीपल बार बार कंपनी टॉप साइड पे अचीव कर लेती है। करेक्शन फेज आता है फोर्टीन फिफ्टीन तक जाती है, फिर एटीन पे जाती है, फिर फोर्टीन फिफ्टीन तक जाती है, फिर वापस बढ़ जाती है। ये ऐसा ही कुछ हमें हिस्टोरिकली देखने को मिला है। अगर आप और पीछे देखेंगे 2008 से देखेंगे तो वहाँ से भी यही वैल्यूएशन मल्टीपल दिखेगा, eighteen nineteen, eighteen nineteen on an average जो है वो आता है। जैसे मीडियन पी देखेंगे तो 17.4 दिखेगा आपको last, this is like almost 12 years, 15 years, 16 years. Okay, so अब अगला ट्रिगर क्या हो सकता है इस कंपनी में, क्योंकि अगर कंपनी बहुत तेज़ी से एकदम ग्रो नहीं करती है तो आपको जो शेयर प्राइस में बहुत ज़्यादा एकदम से इंक्रीमेंट नहीं दिखेगा। जैसे कि आप यहाँ देखिए टेन ईयर्स में nine percent sales growth, profit percent सात percent, price nine percent, eleven percent, seven percent, fourteen percent, three years में fourteen percent, this is also fourteen percent. मतलब ऐसा समझ लीजिए कि जो सेल्स ग्रोथ है उसको कहीं ना कहीं मैचअप कर देता है price growth over the period. बीच में दो साल तेज़ आई थी तो स्टॉक दो साल, डेढ़ साल, एक साल थोड़ा तेज़ी से बढ़ गया और वापस से ग्रोथ को मैच कर दिया। यानी कि यहाँ पर एक चीज़ फॉर श्योर है, अगर अच्छी ग्रोथ रेट्स आती है वापस से यहाँ पर, तो वापस से ये स्टॉक एक हायर रेंज ऑफ मल्टीपल पे जा सकता है। मैं काफ़ी सारी स्मॉल कैप आईटी कंपनीज आप देखेंगे, मिड कैप देखेंगे तो वापस वहाँ पे यही हुआ, स्टॉक 40-50% करेक्ट आया, बट वापस से जो लास्ट एक क्वार्टर दो क्वार्टर के रिजल्ट्स थे उसमें ग्रोथ रेट्स अच्छी आई और वापस से जो वैल्यूएशन मल्टीपल है वो पिकअप करने लग गया। बट यहाँ पर wipro देखेंगे आप, इन्फोसिस देखेंगे, यहाँ पर रेवेन्यू गाइडेंस जो है वो स्लैश हो रहा है। अगर रिसेंटली आप कंपनी की न्यूज़ देखेंगे तो यहाँ पे Wipro revenue declines, industry outlook bleak, और यहाँ पे कंपनी ने नेक्स्ट ग्रोथ का जो दिया है वो ये दिया है कि वहाँ पे फ्लैट ग्रोथ रहेगा, कुछ खास ग्रोथ अगले एक क्वार्टर में नहीं होने वाला है। कंपनी ने ऐसा रिसेंटली अपने कॉनकॉल्स में बोला है और आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं। The country is fourth largest IT firm estimates revenue could fall 2% or improve by 1% in constant terms. So जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट है मोर और लेस माइनस वन परसेंट से टू परसेंट के बीच में, आप माने तो फ्लैट रिजल्ट्स आएंगे, कुछ ग्रोथ सितंबर में भी नहीं आएगी। तो अब आगे क्या, क्या ट्रिगर हो सकता है? यहाँ पे जो नेक्स्ट ट्रिगर आ सकता है वो आ सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। कंपनी उस तरफ अच्छी तेज़ी से बढ़ रही है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे देखें तो कंपनी में आपको कुछ कुछ अपडेट्स है जो आपको उस तरफ हिंट कर रहे हैं। ये देखिए, Wipro has invested USD 1 billion in artificial intelligence and launch the Wipro AI 360 ecosystem to accelerate innovation in AI and build more agile and efficient organization. They plan to train their entire workforce, nearly two lakh fifty thousand employees in A I, यानी कि कंपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जो जो चेंजेस हो रहे हैं, जो जो नया आ रहा है, जैसे कि आपने चैट जीपीटी सुना होगा, ये सब एआई की जो चीज़ें हैं वो चैट जीपीटी के बाद एकदम से पिकअप कर गई है और कंपनी उस डायरेक्शन में वर्क करते हुए दिखती है। जितने भी इनके एम्प्लॉई फोर्स है उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ट्रेन कराने के बाद नेक्स्ट वन ईयर में हो रही है, यानी कि कंपनी जो डायनेमिक चेंजेस हो रहे हैं अराउंड उस पर फोकस कर रही है और वन मिलियन यूएसडी कंपनी ने इन्वेस्ट करे है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। सारी आईटी कंपनीज के लिए जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है यही नेक्स्ट लीप ऑफ ग्रोथ होगा जो अभी तक हमें दिखता है। सो, अगर यहाँ पे अच्छे ऑर्डर्स आते हैं, अच्छा क्लाइंट एक्विजिशन होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, तो वापस से हमें एक री रेटिंग होती हुई दिखती है। बट क्या टाइम इसमें लग सकता है इन ग्रोथ में? जैसे कि कंपनी ने कहा कि जो सितंबर क्वार्टर की ग्रोथ रहेगी वो तो फ्लैट रहेगी, तो यहाँ पे थोड़ा समय हो सकता है लग जाए इस ग्रोथ को आते हुए। अदरवाइज कंपनी नॉर्मली तो ग्रो कर ही रही थी, तो कंपनी में ऐसा कुछ बेकार भी नहीं हुआ है बिल्कुल कि यहाँ पर एक सेलिंग डिसीजन ले सके। सो ओवरऑल अगर हम कंपनी देखें तो अच्छी मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, एक कंसिस्टेंट कंपाउंडिंग कंपनी है, अच्छे डिविडेंड्स मिलते हैं, थोड़ा स्लो डाउन ज़रूर चल रहा है इस सेक्टर में, बट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आने से यहाँ पर वापस से एक री रेटिंग फ्यूचर में हो सकती है, प्रोवाइडेड आप ट्रैक रखते रहे कंपनी किस तरीके के क्लाइंट्स को अक्वायर कर रही है। चलिए अब बात करें टेक्निकल पॉइंट पे। सो टेक्निकल पॉइंट पे देखें तो एक रेंज बाउंड मैनर में ओवरऑल स्टॉक चल रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट और एक अच्छी रैली अगर आपको स्टॉक में देखनी है तो ये मिलेगी 424 लेवल्स के ऊपर। यहाँ पे अगर हमें ब्रेकआउट मिलता है सो ये एक अच्छा ब्रेकआउट रहेगा, अच्छा रेजिस्टेंस जोन है। वीकली चार्ट पे जाके देख लिए तो यहाँ पर आपको एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर भी बनता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट यहाँ पे दो शोल्डर है, यहाँ पे ये दो left shoulder, this is head and this is right shoulder. जहाँ पे हम लाइन ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस देखें अगर, तो ये हमें लाइन ऑफ लीस्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे दिख रही है। 426 एक ऐसा लेवल है जिसके ऊपर वापस से यहाँ पे हमें एक अच्छा मोमेंटम दिख सकता है। क्या लगता है आपको WIPRO के बारे में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कितना अच्छा कर पाएगी कंपनी? मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। Thank you for watching. C A Divyang Maheshwari.